नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे और जहां भी हैं वहां कर रहे होंगे खूब सारे मज़े। आज के इस वीडियो में हम क्या बात करने वाले हैं? आज हम बात करेंगे आपकी कक्षा पाँच यानी क्लास फिफ्थ में ईवीएस यानी पर्यावरण अध्याय के अध्याय पंद्रह की। क्या शीर्षक है इसका? उसी से ठंडा उसी से गर्म। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं कि इस अध्याय में ना एक शब्द आपके सामने आएगा जिसको कहते हैं बालिश्तिये यानी बालिश्तिया। इसका मतलब क्या होता है? देखिए, कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनकी हाइट जो है बहुत छोटी होती है, जिन्हें बौना कहा जाता है। उन्हीं के संदर्भ में जो है, उन्हीं के लिए जो है ये शब्द यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है। तो चलिए अब कहानी मैं शुरू करता हूँ। एक लकड़हारे की कहानी है, बहुत मज़ेदार और बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है। मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। तो कहानी कुछ ऐसी है कि एक था लकड़हारा, जंगल में जाकर क्या करता था, रोज़ लकड़ियाँ काटता था और फिर क्या करता था, शहर में जाकर शाम को उन लकड़ियों को जिसे वह काटता था बेच दिया करता था। एक दिन क्या हुआ, वह दूर जंगल के अंदर चला गया और कटकटी का जाड़ा पड़ रहा था, यानी उस समय इतनी ठंड पड़ रही थी कि हाथ पैर जो हैं वो बिल्कुल कपकपाने लगे थे और वो जो लकड़हारा था ना, उसकी उंगलियां बिल्कुल सुन्न होती जा रही थी। आपको तो पता है ठंड के मौसम में ऐसा कई बार हो जाता है जब बहुत कड़ाके की तेज़ ठंड पड़ती है। तो वह थोड़ी थोड़ी देर के बाद क्या कर रहा था, कुल्हाड़ी को रख देता और फिर दोनों हाथों को मुंह के पास ले जाकर खूब ज़ोर से उनमें फूंक मारता कि गर्म हो जाए। उतने में क्या हुआ कि कोने में खड़ा एक मियाँ बालिश्तिये ने उसे देख रहे थे। तो मियाँ बालिश्तिये मतलब समझ गए ना आप, बालिश्तिये का मतलब मैंने आपको बताया था छोटी हाइट के एक आदमी। तो वो देख रहे थे। अब घूर घूर कर उन्होंने जब देखा कि वह बार बार हाथ में कुछ फूंकता है तो सोचने लगे कि ये बात क्या है भाई। उनको ऐसा लगा कि ये बार बार अपने हाथों को मुंह के पास ले जाकर क्या कर रहा है, क्यों फूंक रहा है। मगर कुछ समझ में नहीं आया तो वे अपनी जगह से उठे और कुछ दूर चलकर फिर लौट आए कि ना मालूम कहीं पूछने से ये आदमी बुरा ना माने। मगर फिर रहा नहीं गया और आखिर वे ठुम्मक ठुम्मक लकड़हारे के पास गए और कहा, सलाम भाई, बुरा ना मानो तो एक बात पूछें। लकड़हारे को यह ज़रा सा आदमी देखकर ताज्जुब भी हुआ, हंसी भी आई। मगर उसने हंसी को रोककर कहा, हाँ हाँ भाई ज़रूर पूछो। तो बोले, बस यही पूछना चाहता हूँ कि तुम मुंह से हाथ पर फूंक सी क्यों मारते हो। आखिर बालिश्तिये ने पूछ ही लिया। लकड़हारे ने क्या जवाब दिया, सर्दी बहुत है, हाथ ठिठुर जाते हैं, मैं मुंह से फूंक कर उन्हें ज़रा गर्म कर लेता हूँ, फिर ठिठुरने लगते हैं, फिर फूंक लेता हूँ। मियाँ बालिश्तिये ने कहा, अच्छा अच्छा यह बात है। यह कहकर बालिश्तिये मियाँ वहाँ से तो खिसक गए, मगर रहे उनके उस लकड़हारे के आसपास ही।
फिर दोपहर का वक्त आया। अब लकड़हारे को खाना खाना पकाने की बड़ी फिक्र हुई। इधर उधर से दो पत्थर उठा करके लकड़हारे ने चूल्हा बनाया और आग जलाई और चूल्हे पर आलू रख दिए। अब लकड़ी गीली थी, इसलिए आग बार बार ठंडी हो जाती तो लकड़हारा मुंह से फूंक कर उसे तेज कर देता था। तो बालिश्तिये ने जब देखा तो कहा, अरे अब यह फिर फूंकता है, क्या इसके मुंह से आग निकलती है? लकड़हारे को भूख ज़्यादा लगी थी, इसलिए एक सिका हुआ आलू उठाया, उसे खाना चाहा तो वो ऐसा गर्म था जैसे आग। तो फिर वह मुंह से फू फू करके फूंकने लगा। अरे, बालिश्तिये ने फिर जी में कहा, यह फिर फूंकता है, अब क्या इस आलू को फूंक कर जलाएगा? थोड़ी देर फूं फूं करके लकड़हारे ने उसे अपने मुंह में रख लिया और गप गप खाने लगा। अब तो इस बालिश्तिये को, मतलब इसकी हैरानी का हाल मत पूछो, इससे फिर रहा, रहा नहीं गया और ठुमक ठुमक फिर लकड़हारे के पास आया और कहा, सलाम भाई, बुरा ना मानो तो एक बात पूछूं? लकड़हारे ने कहा, बुरा क्यों मानूंगा, पूछो। बालिश्तिये ने कहा, तुमने सुबह मुझसे कहा था कि मुंह से फूंक कर अपने हाथों को गरमाता हूँ, अब इस आलू को क्यों फूंकते थे? यह तो खुद गर्म था बहुत, इसे और गरमाने से क्या फ़ायदा? तो नहीं मियाँ टिटलू, यह आलू बहुत गर्म है, मैं इसे मुंह से फूंक फूंक कर ठंडा कर रहा हूँ। बात तो कुछ ऐसी नहीं थी, मगर यह सुनकर मियाँ बालिश्तिये का मुंह पीला पड़ गया। डर के मारे कप कप कांपने लगे, उसके पैर पीछे हटते जाते थे। लकड़हारा भला मानस था, उसने आखिर पूछा, क्यों मियाँ, क्या हुआ, क्या जाड़ा बहुत लग रहा है? मगर मियाँ बालिश्तिये थे कि बराबर पीछे ही हटते चले गए। और जब काफ़ी दूर हो गए तो बोले, अरे यह न जाने क्या बला है, कोई भूत है या जिन, उसी से ठंडा उसी से गर्म, हमारी अकल में यह बात नहीं आती। सच है, यह बात बालिश्तिये की नन्ही सी खोपड़ी में आने की थी भी नहीं। दोस्तों, ये कहानी बड़ी मज़ेदार है, है ना? इन्हें इस कहानी को लिखा है डॉक्टर जाकिर हुसैन ने। तो चलिए अब देखते हैं आगे क्या लिखा है। सोचो, क्या असल में बालिश्तिये होते हैं? इस कहानी के लेखक ने यानी डॉक्टर जाकिर हुसैन ने बालिश्तिये की बात क्यों की होगी? तो देखिए, असल में ना बालिश्तिये नहीं होते, ये एक काल्पनिक पात्र है। इस कहानी को छात्रों के लिए यानी स्टूडेंट्स के लिए, आपके लिए रोचक और मनोरंजक बनाने के लिए जो लेखक हैं उन्होंने बालिश्ति बालिश्तिये की बात यहाँ पर की है। फिर आगे लिखा है, करके देखो। इसमें क्या लिखा है? क्या तुमने भी कभी सर्दी में अपने हाथों पर फूंक मारी है? कैसा लगता है? तो देखिए, मैं अपनी बताता हूँ कि और अपने दोस्तों की कि हम भी सर्दी में कभी-कभी अपने हाथों पर फूंक मारते हैं और ऐसा करने से क्या होता है ना, हाथों में गर्माहट महसूस होती है और सर्दी से हाथ बहुत ज़्यादा ठंडे और रूखे होने से बच भी जाते हैं। फिर लिखा है, अपने हाथों को मुंह के पास लाकर ज़ोर से दो तीन बार फूंक मारो। मुंह से छोड़ी हुई फूंक की हवा आसपास की हवा के मुकाबले आ, कैसी लगी? तो मुंह से छोड़ी गई फूंक की हवा जो होती है वो आसपास की हवा जो होती है उसके मुकाबले गर्म लगती है।
अब आगे लिखा है, अब हाथों को मुंह से थोड़ी दूर पर रखो, तब भी क्या मुंह से निकली हुई हवा गर्म लगेगी? और क्यों पूछा है तो मैं बता दूं कि हाथों को मुंह से जब हम थोड़ी दूर रखते हैं ना, तो मुंह से निकली हुई हवा जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं लगती। अब क्यों पूछा है तो इसका जवाब देता हूँ। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि दूरी होने के कारण ना मुंह से निकली हवा जो है वो आसपास की हवा से मिल जाती है, जिसकी वजह से उसका तापमान यानी टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाता है। समझ में आया ना? बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मज़ा आ रहा है जवाब देते हुए, है ना? आगे बढ़ते हैं। अब लिखा है सोचो और बताओ। तो देखते हैं क्या सोचना है। क्या तुम कोई और ऐसी स्थिति सोच सकते हो जब फूंक मारने से गर्मी मिलती है? तो देखो मैं आपको बताता हूँ, अगर किसी को चोट लगने पर हल्की सी सूजन आ जाए या आँख में कुछ चला जाए, है ना, तो लाली या सूजन आ जाए, तो ऐसी स्थिति में किसी कपड़े या रुमाल पर फूंक मारकर उसे आँख या सूजन की जगह पर रखने से आराम मिलता है। आपको ये बात पता होगी, है ना? कभी आपने भी अपनी आँख पर ऐसा फूंक मार के गर्म रुमाल लगाया होगा, या आपकी मम्मी ने या आपके घर में किसी ने लगाया होगा आपकी आँखों पर, कभी आपको जब सूजन आ जाए आँखों पर तब, है ना? इसके बाद लिखा है, अपने रुमाल या किसी भी मुलायम कपड़े को दो तीन बार मोड़ दो, उसे मुंह के पास लाकर दो तीन बार ज़ोर से फूंक मारो, क्या रुमाल या कपड़ा कुछ गर्म हो गया? करके देखो। तो देखो, जब ऐसा आप करेंगे ना तो आपका जवाब होगा कि हाँ, रुमाल और कपड़ा मुंह के पास लाकर फूंक मारने से कुछ गर्म हो जाता है या हो गया है। ठीक है, फिर आगे क्या लिखा है पढ़ते हैं। बालिश्ती ने देखा कि लकड़हारा गरम गरम आलू को फूंक मारकर ठंडा कर रहा था। अगर वह बिना फूंक मारे ही गरम गरम आलू को खा लेता तो क्या होता? तो देखो मैं आपको बताता हूँ, अगर लकड़हारा बिना फूंक मारे गरम गरम आलू को खा लेता ना तो उसकी जीभ जल सकती थी, इसलिए उसने ऐसा नहीं किया, है ना। हम भी कुछ एकदम से गरम गरम नहीं खाते, पहले उसको ठंडा करते हैं, क्योंकि हमें पता है हमारा मुंह या हमारी जीभ जल सकती है। इसके बाद लिखा है, क्या कभी कुछ गर्म खाने या पीने से तुम्हारी जीभ जली है? तुम अपने गर्म खाने को कैसे ठंडा करते हो? तो मैं आपको बता दूं कि एक बार ना मैंने गरम गरम गुलाब जामुन खा लिए थे, उससे मेरी जीभ जल गई थी। हम अपने गर्म खाने को फूंक मारकर या किसी चौड़े बर्तन में रखकर उसे पंखे के नीचे रखकर ठंडा करते हैं, है ना। इसके बाद लिखा है, अगर रोटी, चावल और दाल बहुत गर्म है तो तुम तीनों को किस किस तरीके से ठंडा करोगे? तो देखो, हम रोटी को छोटे टुकड़े करके फूंक मारकर ठंडा कर सकते हैं, दाल को हम चम्मच से हिलाकर और पंखे के नीचे रखकर ठंडा कर सकते हैं, और रही बात चावल की, तो उसको ठंडा करने के लिए हम उसे थाली में चम्मच से फैला सकते हैं, इससे वो ठंडे हो जाएंगे, ठीक है ना। आगे लिखा है, देखो ये दो चित्रों के बारे में बताया है, चित्र एक और चित्र दो। चित्र एक के बारे में बताया है कि मिनी ने चाय को फूंक मार मार कर जल्दी से ठंडा किया। उसके बाद दूसरे चित्र में बताया है कि सोनू की ठंड से जान निकल रही थी, इसलिए बार बार अपने हाथों पर फूंक मार रहा था।
अब देखो क्या लिखा है, तुम और क्या-क्या करने के लिए फूंक मारते हो। तो देखो, कॉपी पर रबड़ से मिटाने से जो गंदा इकट्ठा होता है उसे उड़ाने के लिए, फिरकनी घुमाने के लिए, सीटी बजाने के लिए, इन सब के लिए भी फूंक मारनी पड़ती है, है ना। अब यहाँ पर बताया है कि आप अपनी सीटी खुद कागज़ से कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए क्या बताया है कि एक कागज़ का टुकड़ा लेना है, लगभग 12 सेंटीमीटर लंबा और 6 सेंटीमीटर चौड़ा। फिर कागज़ को चित्र एक के अनुसार आधा मोड़ देना है, ऊपर से उसका एक टुकड़ा काट देना है, है ना। फिर उसके बाद में दोनों तरफ से कागज़ को बाहर की तरफ इस तरह से मोड़ना है, जैसे चित्र तीन में दिखाया गया है। फिर कागज़ को अपनी उंगलियों में फंसाकर होठों से लगा लेना है और अब फूंक मारना है। तुम्हें सीटी जैसी आवाज़ सुनाई देगी और तुम्हारे साथी की सीटी ज़ोर से बजी या तुम्हारी, ये तो उस समय ही पता चलेगा, है ना। सीटी में धीरे और ज़ोर से फूंक मारकर अलग-अलग तरह की आवाज़ें निकाली जा सकती हैं। इसके बाद है अलग-अलग चीज़ों से सीटी बजाओ। यहाँ पे लिखा है कि नीचे दी गई चीज़ों से आवाज़ें निकाल कर देखो, लिखो उनमें से किससे सबसे तेज़ सीटी बजी और किससे सबसे धीरे। आवाज़ की तेज़ी को क्रम में आप लिख सकते हो, है ना। तो ये काम तो भाई आप ही कर सकते हो, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ कि जिस क्रम में यहाँ पे लिखना है, यानी घटते हुए क्रम में लिखना है, तो पेन के ढक्कन से सीटी बजी, फिर मुंह से उंगलियों लगाकर, मुंह में उंगली रखकर, टॉफ़ी की पन्नी से बाद में, फिर गुब्बारे से और लास्ट में पत्ते से। फिर आगे लिखा है, क्या तुमने कभी देखा या सुना है कि लोग अलग-अलग चीज़ों के इस्तेमाल से अलग-अलग तरह का संगीत बजाते हैं, जैसे बांसुरी, ढोलक, बीन, मृदंग, गिटार आदि। आपने ये सब सुने होंगे ना। तो तुम आंखें बंद करके इनकी आवाज़ें पहचान सकते हो। इन सभी चीज़ों के बारे में और बातें पता करो, चित्र भी इकट्ठे करो, है ना। तो अगर बांसुरी की बात करूँ ना दोस्तों, तो यह लकड़ी और चमड़े का बना होता है और यह फूंक मारकर बजाया जाता है, है कि नहीं। अगर ढोलक की बात करें तो यह लकड़ी और चमड़े का बना होता है और हाथ से इसे बजाया जाता है। अगर बात करें बीन की, तो यह लकड़ी से बनी होती है और फूंक मारने पर बजती है। मृदंग की बात करें तो यह लकड़ी और तांबे से बनती है और इसे हाथ से बजाया जाता है। गिटार की बात करें तो ये लकड़ी और धातु की तारों से बनी होती है। तारों को कंपित करने पर इसमें से ध्वनि यानी आवाज़ निकलती है। फिर आगे क्या लिखा है? आगे लिखा है, क्या तुमने कभी देखा है कि आ, लोग जो हैं, देखिए यहाँ पे क्या लिखा है मैं आपको बताता हूँ, एक मिनट रुकिएगा। हम्म, हाँ, ये वाला उत्तर तो हमने लिख दिया है। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं।
हम्म। क्या तुम ऐसी चीज़ों के नाम बता सकते हो जो जिनमें फूंक मारने से सुहावनी आवाज़ निकलती है, उनके नाम लिखो। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं लिखा है। तो मैं आपको बताता हूँ कि बीन है, बांसुरी है, पुंगी है, शहनाई है, तुरही है, इन सब में फूंक मारने से सुहावनी आवाज़ निकलती है। अब आगे है करके देखो और चर्चा करो। तो इसमें सबसे पहले लिखा है, क्या तुमने कभी देखा है कि कोई चश्मा साफ़ करने के लिए अपने मुंह से हवा निकाल रहा हो? मुंह से निकली हवा से चश्मा साफ़ करने में कैसे मदद मिलती होगी? तो देखो, मैं आपको बताता हूँ। मेरा भाई चश्मा साफ़ करने के लिए अपने मुंह से हवा निकालता है। मुंह से निकली हवा कुछ कुछ गर्म होती है और चश्मे का शीशा ठंडा होता है, इसलिए फूंक मारने पर सांस के साथ आई भाप से ठंड शीशे पर पानी की नन्ही बूंदें जम जाती हैं, जिससे चश्मे के शीशे पर जमी गंदगी किसी रुमाल या कपड़े से साफ़ की जा सकती है। है ना? समझ गए? फिर आगे लिखा है कि स्टील का ग्लास लो, उसे मुंह के पास लाकर मुंह खोलकर ज़ोर से सांस छोड़ो। इस तरह दो तीन बार सांस छोड़कर देखो क्या गिलास कुछ धुंधला सा हो गया। तो बिल्कुल दो तीन बार सांस छोड़ने से गिलास कुछ धुंधला सा हो जाता है। फिर लिखा है, क्या तुम शीशे इसी तरह शीशे को भी धुंधला बना सकते हो? शीशे को छूकर पता लगा सकते हो कि यह धुंधलापन किस वजह से है, छोड़ी हुई हवा सूखी है या गीली है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, इस तरह से फूंक मारने से ना शीशा भी धुंधला हो जाता है। शीशे पर धुंधलापन मुंह से निकली हवा के गीलेपन के कारण होता है। सांस गर्म होती है और शीशा ठंडा, इसीलिए सांस के साथ आई भाप से ठंडे शीशे पर पानी की बूंदें जम जाती हैं और यही नमी शीशे को धुंधला कर देती है। ठीक है ना? अब आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है, अपने हाथ को अपनी छाती पर रखो, अब सांस भरो, क्या हुआ, छाती अंदर गई या बाहर? तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, सांस भरने से छाती बाहर की तरफ उठ जाती है। फिर लिखा है, अपनी छाती का नाप लो, एक लंबी गहरी सांस भरो। अपने साथी से कहो कि वह एक धागे से तुम्हारी छाती का नाप ले और तुम्हारी छाती का नाप लेने के बाद में अपना नाप यहाँ पर आप लिख सकते हैं। तो देखिए ये सब काम तो आप स्वयं से करिएगा, है ना। और मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे लिखा है, क्या छाती के नाप में कुछ फ़र्क आया? तो देखो, सांस भरने पर छाती का नाप बढ़ता है दोस्तों, और सांस छोड़ने पर छाती का नाप घट जाता है भरने की अपेक्षा। अब देखते हैं आगे क्या लिखा है। हर मिनट में कितनी सांस, अपनी नाक के आगे उंगली रखो। क्या तुम नाक से सा, सांस छोड़ते समय हवा को महसूस कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हैं। अब गिनो कि एक मिनट में तुमने कितनी बार सांस ली और छोड़ी। तो ये काम आपको करना पड़ेगा। आगे लिखा है, तुम्हारे अंदर धड़कती घड़ी, ये हमारे दिल की आवाज़ है, है ना। घड़ी की सुई से होती टिक टिक की आवाज़ तो तुमने सुनी ही होगी, है ना। क्या तुमने कभी सुना या देखा है कि डॉक्टर हमारी छाती पर स्टेथोस्कोप लगाकर हमारी धड़कन सुन सकते हैं? यह आवाज़ कहाँ से आती है? यह आवाज़ हमारे हृदय यानी हमारे दिल से आती है, ठीक है ना। इसके बाद लिखा है, सांप बताए हवा का बहाव। तो ये एक तरह की एक्टिविटी है, इसमें चीज़ें जो दी गई है आप उसको बनाएंगे तो फिर आप उसको बता पाएंगे इसका उत्तर। फिर आगे लिखा है हम क्या समझें। इसमें लिखा है अमित खेलते खेलते दीवार से टकरा गया और उसका माथा झट से सूज गया। दीदी ने तुरंत ही दुपट्टे को तीन चार बार मोड़कर उस पर फूंक मारी और अमित के माथे पर रख दिया। सोचो दीदी ने ऐसा क्यों किया होगा। तो सुनिए, दीवार से टकराने के कारण ना अमित का माथा सूज गया और गर्म भी हो गया होगा। अब दीदी ने तुरंत ही दुपट्टे को तीन चार बार मोड़कर उस पर फूंक मारकर अमित के माथे पर इसलिए रखा क्योंकि यह एक प्रथा जो हमें अपने बड़ों को करते हुए देखा देखते आ रहे हैं, लेकिन वास्तव में इससे कुछ खास लाभ नहीं होता। लेकिन फूंक मारकर कपड़ा ना हल्का गर्म हो जाता है, जिसे माथे पर रखने से दर्द और सूजन में थोड़ा सा आराम मिल जाता है। फिर लिखा है कि फूंक का इस्तेमाल चीज़ों को ठंडा करने के लिए भी करते हैं और गर्म करने के लिए भी, दोनों का एक एक उदाहरण दो। तो फूंक का इस्तेमाल दोस्तों चाय को ठंडा करने के लिए किया जाता है और सर्दी में ठिठुरते हाथों में गर्माहट लाने के लिए भी उनमें फूंक मारी जाती है, है ना। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, है ना। तो आप क्या कीजिएगा कि इस चैप्टर की लिंक को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझें इस जानकारी को। बाकी आपसे हमारी जल्दी मुलाकात होगी अगले नए चैप्टर में अगली नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।